नमस्कार, मैं हूँ जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। इसराइल हमास युद्ध को आज 19 दिन हो चुके हैं। इस युद्ध ने पूरी दुनिया को झकझोर के रख दिया है। अभी भी यह युद्ध रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। इसी बीच इसराइल ने यूएवी का इस्तेमाल कर सुरक्षा बलों पर गोलीबारी का जवाब देते हुए वेस्ट बैंक में फिलिस्तीनी लड़ाकों के खिलाफ हमला किया है। IDF ने बुधवार को यह जानकारी दी है। IDF ने टेलीग्राम पर लिखा, थोड़ी देर पहले IDF और इजराइल सीमा पुलिस बलों ने जैनिन के क्षेत्र में वादी ब्रूकिन में आतंकवादी विरोधी गतिविधियों का नेतृत्व कर आतंकवादी गतिविधियों के सम्मिलित होने की शंका में दो व्यक्तियों को पकड़ लिया है। इसके अलावा सेना ने हथियारबंद आतंकवादियों की तरफ गोलीबारी की। जैनिन कैंप में आतंकवाद विरोधी गतिविधि के दौरान आतंकवादियों ने इजरायली सुरक्षा बलों पर गोलीबारी की और विस्फोटक उपकरण फेंके, जिसके पलटवार में एक IDF यूएवी ने आतंकवादियों पर हमला किया। बयान में कहा गया है कि इजरायली सुरक्षा बलों के किसी के घायल होने की जानकारी नहीं है। 7 अक्टूबर को फलस्तीनी समूह हमास द्वारा गाजा पट्टी से इसराइल के विरुद्ध एकाएक बड़े पैमाने पर रॉकेटों द्वारा हमला करने और जमीन और पानी के रास्ते से घुसपैठ कर उल्लंघन किया गया और बहुत बड़ा हमला किया गया था, जिसका इसराइल ने पलटवार किया और जिसके चलते गाजा पट्टी युद्ध भूमि बन गई। इसराइल ने जवाबी हमले शुरू कर 20 लाख से ज्यादा लोगों के घर पर गाजा पट्टी की पूर्ण नाकाबंदी का आदेश दिया और पानी, भोजन और ईंधन की आपूर्ति काट। बाद में मानवीय सहायता वाले ट्रकों को गाजा पट्टी में प्रवेश की इजाजत देने के लिए नाकाबंदी में ढील दी गई थी। इस लड़ाई में दोनों ही पक्षों के हजारों लोग मारे गए हैं और कई लोग घायल हो गए हैं। वहीं कई घर उजड़ गए हैं। इस पर भी अभी तक यह युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। कई देश भी इस युद्ध में इन दोनों अलग-अलग पक्षों का समर्थन कर रहे हैं। वहीं बता दें, यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरेस ने मंगलवार को यूनाइटेड नेशंस की एक बैठक में इसराइल और हमास के बीच युद्ध को रोकने की बात कही थी। उन्होंने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों का सम्मान किया जाना चाहिए। इसराइल उनके इसी बयान पर भड़क उठा है। संयुक्त राष्ट्र में इसराइल के एम्बेसडर गिलाद एर्दान ने यूएन चीफ एंटोनियो गुटेरेस से तत्काल इस्तीफा देने की मांग की। एर्दान ने उनके बयान पर कहा कि यूएन चीफ ने बच्चों, महिलाओं और बूढ़ों की सामूहिक हत्या को लेकर जो समझ जताई है वह यूएन की रहनुमाई करने के लिए उचित नहीं है। मैं उनसे तत्काल इस्तीफा देने की मांग करता हूं। ऐसे लोगों से बात करने का कोई मतलब ही नहीं है जो इजरायलियों और यहूदी लोगों के खिलाफ सबसे भयानक अत्याचारों को लेकर अनुकंपा जताते हैं। ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।